हेलो दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? I hope आप सब लोग अच्छे ही होंगे। दोस्तों मैं हूं शमा खान। दोस्तों मैं दो तीन दिन से वीडियो नहीं ला रही थी क्योंकि मुझे टाइम नहीं मिल रहा था वीडियो बनाने का। तो फाइनली आज मैं वीडियो लेकर आई हूँ। Qayamat Sy Pehly Ki Aakhri Ramzan की कहानी कैसी होगी और क्या-क्या उसकी निशानियाँ होंगी। काफ़ी सारी ऐसी निशानियाँ आज पूरी हो चुकी है जो कि हम महसूस भी करते हैं और तो जो कि हम अपनी आंखों से भी देख रहे हैं आजकल। जो नेक लोग हैं और जो इल्म वाले लोग हैं, मतलब उन्हें तो टेंशन लेने की ज़रूरत ही नहीं है क्योंकि वो सही रास्ते पर हैं, सही अमल पर हैं। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा, कमेंट में मुझे ज़रूर बताइएगा कि आपको वीडियो कैसी लगी। चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं।
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। ilm ki baat देखने वालों को राव कमर रिजवान नई वीडियो में खुश आमदीद कहता है। दोस्तों, कुरान पाक की सूरह मोमिन में अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं कि बेशक क़यामत ज़रूर आने वाली है, इसमें कोई शक नहीं, लेकिन अक्सर लोग नहीं मानते। दोस्तों, क़यामत एक अरबी ज़ुबान का लफ्ज़ है जिसके लग़वी मानी खड़ा करने के हैं, यानी मुर्दों को कब्रों से खड़ा करना, यानी दोबारा ज़िंदगी लौटाना। ताहम क़यामत इस कायनात की मुकम्मल तबाही की तरफ इशारा करती है, जिसके बारे में तमाम अंबिया अलैहिस्सलातु वस्सलाम अपनी उम्मतों को आगाह करते आए हैं। लेकिन दोस्तों, आज मगरबी माहिरीन फल्कियात भी इस नतीजे पर पहुंच चुके हैं कि इस कायनात ने बिलाखिर एक न एक दिन फना हो जाना है, जिसकी वो मुख्तलिफ तौजीहात पेश करते हैं। कोई साइंसदान सूरज का ईंधन ख़त्म हो जाने पर ज़मीन पर क़यामत बरपा होने की पेशीन गोई करता है, तो कोई किसी बड़े ब्लैक होल को ज़मीन पर ज़िंदगी के ख़ात्मे का जिम्मेदार ठहराता है। लेकिन ये बात तो तय है कि जिसकी इब्तदा हुई है उसे अपने इख्तिताम को भी पहुंचना है। बहैसियत मुसलमान क़यामत और रोज़े महशर पर ईमान लाना हमारे लिए लाजमी है। क़यामत कब आएगी, किस तरह कायम होगी, ये बात अल्लाह ताला के सिवा कोई नहीं जानता। अलबत्ता तमाम अंबिया अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इसके बारे में कई निशानियाँ अपनी उम्मतों को बताई हैं। हमारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वआलिही वसल्लम ने भी इंसानों को क़यामत की बहुत सी निशानियों से आगाह किया है, जिन्हें अपने ज़मानों के एतबार से तीन दर्जात में तकसीम किया जाता है। पहला दर्जा अलामात बईदा कहलाता है, जो उन अलामात पर मुश्तमिल है जो क़यामत से बहुत पहले ज़ाहिर होंगी, जबकि दूसरा दर्जा अलामात मुतवस्सता या अलामात सुग़रा भी कहलाता है। ये अलामात क़यामत से कुछ अर्सा पहले ज़ाहिर होंगी। इसके बाद तीसरा दर्जा अलामात करीब या अलामात कुबरा कहलाता है। ये अलामात तब ज़ाहिर होंगी कि जब क़यामत सर पर आन खड़ी होगी। दोस्तों, अगर हम रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वआलिही वसल्लम की बताई हुई अलामात बईदा की बात करें तो हमें पता चलता है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वआलिही वसल्लम की बताई हुई अलामात दौरे हाजिर में हूबहू पूरी होती नजर आ रही हैं। मिसाल के तौर पर सही मुस्लिम की एक अहादीस मुबारक है कि लौंडी अपनी मालकन को जन्म देगी और ये कि तू देखेगा कि बरहना पा नंग धड़ंग मोहताज बकरियां चराने वाले ऊंची ऊंची इमारतें तामीर करेंगे। दौरे हाजिर में ये दो अलामतें हूबहू पूरी होती नजर आ रही हैं। दोस्तों, आजकल किराए की कोख एक आम रिवाज बन चुका है, जिसमें एक औरत की कोख किराए पर ली जाती है और ये औरत अपने मालिकान के बच्चों को जन्म देती है। शाहरुख खान का छोटा बेटा अब्राहम इसकी एक अहम मिसाल है। इसके अलावा अरब में घूमने वाले नंग धड़ंग बदुओं की फलक बोस इमारतों ने इस हदीस मुबारक के दूसरे हिस्से पर भी मोहर सबत कर दी है। अब इसी तरह की कुछ और अहादीस मुलाहिजा कीजिए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मेरी उम्मत में कुछ लोग ऐसे होंगे जो रेशम, मैनोशी और गाने बजाने को हलाल समझेंगे। बहवाला बुखारी शरीफ। खुदगर्जी और लालच मुआशरे में आम होंगे। बहवाला सही मुस्लिम। तलाक एक मामूली बात समझी जाएगी।
बिल्कुल सही है ये बात।
बहवाला अहवाल यौमुल क़यामा। जिनसी बेराहरवी आम होगी। बहवाला बुखारी शरीफ। जब क़यामत बरपा होगी तो ज़नाकारी लोगों का मामूल होगी। बहवाला किताबुल फितन। मर्द औरतों की और औरतें मर्दों के रूप धारेंगी। बहवाला दुर्रे मंसूर जलालुद्दीन सयूती। लोग हम जिन्स परस्ती में मुब्तला होंगे। बहवाला अल मुत्तकी अल हिंदी। लोगों पर एक ऐसा वक्त भी आएगा जब इस बात की परवाह नहीं रहेगी कि आया कोई हलाल कमा रहा है या हराम। बहवाला बुखारी शरीफ। हज़रत अनस रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है कि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि क़यामत तब तक कायम ना होगी जब तक ज़माने आपस में करीब ना हो जाएं। बस साल महीने के बराबर हो जाएगा और महीना हफ्ते के बराबर, हफ्ता दिन के बराबर, दिन घंटे के बराबर और घंटा एक चिंगारी की तरह जो चमक कर फौरन बुझ जाती है। बहवाला तिरमिज़ी शरीफ। दोस्तों, आज दुनिया का हर आदमी वक्त की कमी और उसके जल्द गुजर जाने की शिकायत करता है, जो क़यामत की इस अलामत के पूरा हो जाने की एक वाज़ेह दलील है। इसके अलावा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुनिया में आने वाले आखिरी रमज़ानुल मुबारक के हवाले से भी वाज़ेह निशानदही फरमाई है। ये रमज़ानुल मुबारक तारीख़ इंसानी में आने वाला आखिरी रमज़ान होगा, जिसके बाद ये पाक और बाबरकत महीना कभी नहीं आएगा, जिसके बाद ये ज़मीन और इस पर बसने वाली मखलूकात एक साल के अरसे के अंदर ख़त्म हो जाएंगी। किताबुल फितन में हज़रत नोएम बिन हमाद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है कि हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि क़यामत से कबल एक रमज़ान ऐसा भी आएगा जिसमें अवामुन्नास को एक ज़ोरदार आवाज़ सुनाई देगी। ये आवाज़ इस कदर खौफनाक और ज़ोरदार होगी कि जिसे सुनकर इंसानों समेत दीगर मखलूकात सहम जाएंगी और इस खोज में पड़ जाएंगे कि ये आवाज़ कैसी थी और कहाँ से आई, लेकिन कोई भी इस आवाज़ की खोज न लगा सकेगा। सुन लो कि जिस रमज़ानुल मुबारक में ऐसी आवाज़ सुनाई दे जिसकी खोज न लगाई जा सके, तो इसके बाद एक साल का रिज़्क अपने घर में जमा कर लेना, क्योंकि इसके बाद दुनिया से रिज़्क उठा दिया जाएगा और लोग भूखे रहेंगे।
दोस्तों, क़यामत का आना एक यकीनी अमर है और हम मुसलमान इस बात पर ईमान रखते हैं कि ये कायनात अल्लाह ताला ने ख़ास मकसद के लिए बनाई है और इंसान को अशरफ़ुल मखलूक़ात बनाकर भेजा ताकि वो अच्छे आमाल बजा लाए। ये बात साइंसी नज़रियात के मुताबिक यूं ही और इत्तफाक से वजूद में नहीं आ गई। फिर इन अच्छे आमाल की जज़ा के लिए या बुरे आमाल की सज़ा के लिए एक यौम हिसाब होना भी लाजिम है। क्या इंसानों को इस दुनिया में भेज दिया जाता और वो नेक अमाल करते और जो दिल खोल कर नाफरमानी करते उन्हें उनकी जज़ा व सज़ा से महरूम कर दिया जाए? यकीनन नहीं। और अल्लाह ताला की सिफ़त आदिल व मकसद के ख़िलाफ़ बात है। और चूँकि ये दुनिया इम्तिहान गाह बनाई गई, इसमें यह भी मुमकिन नहीं कि रिजल्ट का ऐलान कमरा इम्तिहान में ही कर दिया जाए। रूए ज़मीन पर जो कुछ है हमने उसे ज़मीन की रौनक के बाइस बनाया है कि हम उन्हें आजमा लें कि इनमें से कौन नेक अमाल वाला है। इस पर जो कुछ है हम उसे एक हमवार साफ मैदान कर डालने वाले हैं। जब आसमान फट जाएगा और अपने रब के हुक्म पर कान लगाएगा, जब सूरज लपेट लिया जाएगा और जब तारे बेनूर हो जाएंगे। मैं कसम खाता हूँ क़यामत के दिन की। ये तमाम और इन्हीं जैसी बेशुमार आयात बय्यिनात क़यामत के वकू के यकीनी होने पर दलालत करती हैं। ऐसा नहीं है कि इंसान दुनिया में आया बस मनमानियाँ करे और ख़त्म, कोई बाज पुरुष ना हो, नहीं, बल्कि ऐसी अहमकाना बात मुशरिकीन मक्का भी कहा करते थे कि क्या जब हम मट्टी और हड्डियाँ होकर रेजा रेजा हो जाएंगे तो क्या अज़-सरे नौ पैदा किए जाएंगे? सूरह बनी इसराइल में अल्लाह ताला ने फरमाया, हाँ, ख्वाह पत्थर या लकड़ी या तुम्हारे ख्याल में इससे भी कोई सख्त चीज़ हो जाओ। कुरान मजीद और नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें क़यामत, उसकी अलामात सुग़रा व कुबरा और दीगर फितनों से आगाह किया है। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैं और क़यामत ऐसे भेजे गए जितना शहादत वाली उंगली और दरमियानी उंगली एक दूसरे के करीब हैं। बहवाला सही बुखारी। यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ख़ातमुन नबिय्यीन हैं, मुसलमान आखिरी उम्मत हैं और इसके बाद क़यामत का वक्त करीब ही करीब है। सूरह अल-अंबिया में अल्लाह ताला फरमाते हैं, लोगों के हिसाब का वक्त करीब आ गया है और वो गफलत में मुंह मोड़े हुए हैं। इसी तरह सूरह अल-अहज़ाब में अल्लाह ताला फरमाते हैं, वो आपसे क़यामत के बारे में पूछते हैं, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कह दीजिए कि इसका इल्म अल्लाह ही को है और आपको क्या खबर, मुमकिन है कि वो बहुत ही करीब हो। लेकिन क़यामत से पहले इन निशानियों और अलामात के ज़हूर होने में कुछ शक नहीं जो रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी मुबारक ज़बान से हमें बताई है। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इन फितनों से पहले जल्दी जल्दी नेक काम कर लो जो अंधेरी रात के टुकड़ों की तरह होंगे। आदमी सुबह मोमिन होगा और शाम में काफिर, या शाम में मोमिन होगा और सुबह में काफिर, और इंसान दुनियावी साजो सामान के बदले में अपना दीन फरोख्त कर देगा। ये बात आज जाहिर है कि लोग दुनियावी मालो मता के पीछे हर बात लुटा देने को तैयार हैं और उनके हर काम का महवर व मरकज़ दुनियावी साजो सामान ही होता है। जिस मामले में भी देख लिया जाए अक्सरियत का यही हाल है। रिश्ते और ताल्लुकदारियां हों, मालो ज़र के हसूल के लिए ऊपर से ऊपर और आगे से आगे ही नजर जाती है। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हर उम्मत के लिए एक फितना है और मेरी उम्मत का फितना माल है। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर इब्ने आदम के पास माल की दो वादियां हों तो वो तीसरी का ख्वाहिशमंद होगा। इसी तरह आलमी सतह पर भी देखा जाए तो वहाँ भी मुख्तलिफ कौमों और मुल्कों के दरमियान मुआशी कश्मकश ही जारी रहती है और एक दूसरे को नीचा दिखाने और नुकसान पहुंचाने की साजिशें की जाती हैं। तो दोस्तों, उम्मीद करते हैं कि हमारी आज की क़यामत की निशानियों के हवाले से ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। इस वीडियो की पसंदीदगी के इजहार के लिए इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें अपने दोस्तों के साथ। कमेंट सेक्शन में अपनी राय का इजहार लाजमी कीजिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।
बहुत बेहतरीन वीडियो था दोस्तों, और जो भी इन्होंने इसमें बातें बताई हैं वो लगभग पूरी होती दिखाई दे रही हैं। और जैसा कि इन्होंने बीच में एक बात बताई कि किसी भी चीज़ में कोई बरकत नहीं है, जैसे कि रिश्तों में कोई बरकत नहीं है, मतलब दिन और रात में कोई बरकत नहीं है, इंसान की उम्र में कोई बरकत नहीं है। पहले लोग इतनी इतने उम्र की हुआ करते थे, अब ज़्यादा से ज़्यादा साठ सत्तर अस्सी, इससे ज़्यादा मतलब इंसान आगे नहीं जाता। तरीके से दुनिया में हो रहा है कि बच्चों में भी मतलब ये सब बातें देखी जा रही हैं, बच्चों को गलत शिक्षाएं दी जा रही हैं, गलत रास्ते पर मतलब बच्चों को निकाला जा रहा है। ये एक तरीके से गुनाह ही है। इन बातों को सोचकर दोस्तों बहुत ज़्यादा दिल उदास हो जाता है कभी-कभी। तो ये था आज का हमारा रिएक्शन। आई होप आपको पसंद आया होगा दोस्तों। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा। चलिए दोस्तों मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।